ये उट सुब गई इसके से आप सुभी लोग welcome back to another gameplay video तो गई सारे सुभी लोग दुबार सके लिए चारे हैं GTA 5 तो जैसे कि आप सुभी लोग को पता होगा कि Big Mafia के बेटे ने भी Michael, Trevor and Lester को अपने अंडर कर रखा है यानि कि एक टाइप से kidnap कर रहा है और अपने लिए काम क को बोला था कि अगर तुम मेरी ले diamond casino के locker से secret painting चुरा कर लाओगे मतलब कि जिसका price international market में billion dollars में है तो वह painting से अगर मैं इसको लाकर देता हूं तो इसने मुझे कहा था कि यह Lester को यहां से जाने देगा यानि कि हम तीनों में से Lester को छोड़ देगा बट यार इसने ऐसा कि रहते हैं इसको मारने के लिए तो देखो यार सीधी से बात है यहां पर मैं भी चाहूं तो गंचीन के इसको मारना शुरू कर दूँ और यहां पर जाकर big mafia के बेटे को भी मार दूँ लेकिन यार दिक्कत की बात ना सिर्फर सिफ एक ही है कि Lester और Trevor भी मर सकते हैं मतलब क कि अगर मैं मालो वहां पर मैं उसको मार रहा हूं और जो बागी यहां पर सोल जैसे हैं उन्होंने आकर Trevor को मार दिया फिर Trevor को कहीं और पकड़ कर ले तो वह बहुत गलस सीन हो जाएगा तो वह चीज़ना काईस आप लोग नहीं समझ रहे तो यही एक रीजन है जिस हो जैस देck रहे हो तो करना है जेसे हिस वह जात बात करते हैं का सीन इसको का चाहता है तो सारे के सारे द्रॉक्स इसके फादर के बेस पेद है ना तो वो सारे के सारे ड्रक्स है ना मतलब कि मिलिटरी वालों के हाथ लग गए हैं तो अब आप लोग सोच रहे होगे कि इसके इंडर नी है कुछ स्वैट सोलजर नहीं है जो कि पुलिस वालों के लिए काम नी करते हैं इसके लिए वह भी पुलिस वालों के ड्रस में ताकि भार के जो मतलब बंदे हैं उनको भी इसके ऊपर शक ना हो तो गाहिज जार दिखो अभी मैं लेकिन यार इस टाइप के काम जो है मतला मिलिटरे से भीड़ने वाले मैं पहले भी कर चुका हूँ बट यार दिक्कत की बात यह है कि अगर मैं यह वाला काम कर भी देता हूँ मालो यह फिर भी ट्रैवर को ना चोड़े तो मैं क्या करूँगा मुझे वो चीज समझ नहीं आ बीना फटवर्ट से हम लोग यहां पर एक गाड़ी पकड़ कर निकल लेते हैं और जैसे यह फर्मिशन दे देता ना हमें यहां से जाने की जितने भी सोल्जर्स है वो हमारा पीछा करना वगरा सब को छोड़ देते हैं तो बीना जल्दी से मैं आगे चलकर गाड़ी में ब अंदर एंटर होता हूं तो यह लोग चेकिंग करके जितने भी वैपन मेरे पास होते हैं यह सारे के सारे यहां पर बाहर निकाल देते हैं तो अभी नहीं से अपनी गाड़ी को बाहर करना थोड़ा सा मुश्किल है उस साइड से अपनी गाड़ी आराम से बाहर हो जाएगी क्योंकि इनको पता है मैं बिना पर्मिशन के कोई भी चीज़ करने की हिम्मद भी नहीं कर सकता हूं तो यहां पर फिलाल चोई ट्रैवर भी भाग कर आ गया है और ट्रैवर की कल इतनी चाथा पिटा हूँ थी फिर भी आज इतनी चोड में चल रहा है तो अभी नहीं आप लोग यहां पर देख रहे हैं और अभी फिलाल में अपनी यूएस बगाते बगाते हैं टैनल में बहुत जदा आगे तका चुका हूँ और यहां परना भी सोल्जर्स की जो मतलब की क्वांटिटी है वो बहुत जाता बढ़ा दी कई है मतलब की हर चगा हर एक पिलर प कितना जादा सीक्रेट गेट इन लोगों ने बना रखा है तो कि जैसे कि आप लोग यहां पर देख पारे हो अभी ना इन लोगों ने यह वाला गेट बंद कर दिया और यह जो टैनल के गेट है यह इन्होंने फटावट से खोल दिया मतलब क्या सच्ची में यह लोग जो चालू कि समगे हैं अगरना यह लोग टनल बंद कर देते हैं तो समय लोग कोई भी होंदा फिर यहां पर अंदर एंटर नहीं हो सकता फिलाल फटावट से निकल लेता हूं और यह जो यू ऐसा बहुत सवाधा डेंजरस है और फ्लीज प्लीज प्लीज अभी कोई दिक्कत गाड़ी चला रहा हूं कि अगर एक भी टुक है ना सीथा नीचे जाकर गिरेगा तो भी जल्द इसे मैं अपनी गाड़ी जो है भगात भगाता यहां से निकल लेता हूं सीथा लॉस साइंटोस के लिए और देखते हैं आज का जो इसका काम है वो हम लोग कर पाते हैं या फिर नहीं कर बात है वैसे यहां रहा है अगर हो सकता है कि ड्रक्स जो है मिलिटरी वालों ने उसके लिए जादा सिक्योरिटी रखे हो तो फिर याज से चुराना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो सकता है बाग यार यह जो गाड़ी है ना बहुत जादा तगड़ी और यहां से मुझे Los Santos पोचने में जादा टाइम नहीं लगने वाला क्योंकि इपनी गाड़ी जो है बहुत ही जादा बढ़ी है लेकिन गाइसर एक ना दिक्कत की बात है मतलब कि ट्रैवर मुझे ये कह रहा है कि इसने बिग माफिया के बेटे की बाते सुन ली थी मतलब सारे सारे सो रहे थे बस सोल्डरस आगे होए थे तो वो नहीं सोलडर्स से ये बात कर रहा था कि अगर जैसे ये मतलब कि मेरा दूसरा काम भी कर देंगे तो वो लचैश्illa को चोड़़ के माइकल ओरड़र को मार देगा मतलब कि उसकी दिमाग में अभी ये चल रहा है कि अ अगर हम लोग उसका ये वाला काम भी करते हैं, तो भी वो पहली बातों में छोड़ेगा नी, उल्टा माइकल और ट्रैवर दोनों को मार के खेल खतम करतेगा, ताकि लेस्टर जो है उसके अंडर हो जाए, और लेस्टर को कोई भी बचाने वाला ना बचे, और वो खुद लॉस सेंटोस पर राज करे, अब यार देखो ना समझ नियारा किया क्या जाए, मतलब कि उस बंदे को मारा जाए, या फिर उसके लिए काम किया जाए, कुछ भी नहीं समझा रहा है, बट यार अपना ना सिर्फ अभी एक ही टार्गेट है, मतलब कि हमार पास 10 घंटे का टाइम है, और हमें कुछ भी करके लेस्टर को वहाँ से लेकर आना है, अभी देखो यार वहाँ पर सब कुछ ठीक हो चुक है, ट्रैवर अंदर था, ट्रैवर भी भार हो चुक है, बट यार लेस्टर अंदर ही रहा गया है, और उसको पता है लेस्टर ये कैसी चीज़ है, जिसके दम पर ये सारे के सारे काम करते हैं, तो यार अभी ना में कुछ भी करके, अपना दिवाग लगा कर, अपना प्लान बना कर, लेस्टर को वहाँ से बाहर करना पड़ेगा, लेकिन काईसर अभी ना एक चीज़ समझ नहीं आ रही, कि आखिरकार फ्रैंकलिंग कहां पर चला गयार, फ्रैंकलिंग को ना एक बारी कॉल लगाता हूँ, जब लासे में हमारी फाइट हुई थी ना, तो फ्रैंकलिंग जटके से गायाब हो गया था, तो अभी ना फ्रैंकलिंग से बात करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो भी जल्दे से हाँ पर मैं एक बारी ना फ्रैंकलिंग को कॉल लगा कर देखता हूँ, कि आकिरकार उसका नमबर मिल रहा है, या फिर नहीं मिल रहा है, और ये जो फ्रैंकलिंग का नमबर है, ये बहुत ज़्यादा सीक्रेट नमबर है, उसने ये नमबर किसी को भी नहीं दे रखा है, अभी फटवर्ट से ना उसको मैं कॉल लगाता हूँ, और देखते हैं हमें फ्रैंकलिंग मिलता है, मतलब कि जब लास्ट टाइम वहां से फ्रैंकलिंग भागा था ना, तो वो ये कह रहा था कि ना उसके बहुत ज़्यादा चोट लगी थी, बहुत ज़्यादा गोलिया लगी थी, और उसके सामने गाड़ी कड़ी थी, तो वो ज़्यादा गाड़ी में बैटके भागा, और वहां पर बीच रास्ते में उसे अंडर वाटर माफिया भी मिल गया, और साथ में वो भी मिला था, मतलब कि जो लेस्टर का पार्टनर था, बट यार वो बहुत ज़्यादा गायल आलत में है, अभी वो हॉस्पिडल में, वो ठीक नहीं हुआ, फ्रैंकली ने मुझे अपनी लोकेशन बता दिया, जहां पर वो अंडर वाटर माफिय के साथ चुपके बैठा हुआ है, तो भी जल्दी से मुझे मिलने चलता हूँ, क्या पता, फ्रैंकली मुझे वहीं पर मिल जाए, तो यहां पर देखो, वहाँ जाने के लिए, मुझे अपनी गाड़ी को यहां से नीचे उतारना पड़ेगा, तो वो वेहराउस मैंने देखा तो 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 वो देखो, सामनी की तरफ में शाय से इसी वाले वेहराउस में हो सकता है फ्रैंकलीन, बाकी ना यहां पर सामनी की तरफ में पुलिस वालों के तो गाड़ी खड़ी है, और यहां पर इसके अंतों से बहुत जादा धुआ निकल रहा है, और ये गाड़ी के क्या हाल हो तो रुकिया बाई अब तो मैं कन्फर्म हूँ कि फ्रैंकलिन यहीं पर है बाई साब गाड़ी कितनी बुरी तर आए ठोकता ठोकता यहाँ पर लेकर आया है तो बीने जल्दी से मैं थोड़ा सा आगे चलता हूँ अपनी गाड़ी में बैटके चले थे मेरे को लगे तो रहे कि फ्रैंकलिन अंदर ही होगा क्योंकि अगर वो छुपके बैटा है मतलब कि वहां से जब भाग कर आया था तो क्या पता वो उसी गाड़ी में बैटकर आया हो तो जल्दी से मैं थोड़ा सा आगे चलता हूँ और यहाँ पर अभी तो फिलाल मेरे को कहीं पर भी फ्रैंकलिन उतर ही है देखो भाई साब यहाँ पर भी आपको नजर आगयो है फ्रैंकलिन और अंडर वाटर माफिया तो भी नजर जल्दी यहाँ पर यह उदास किसे लिए बैटा हूँ अगर आज आज हमें कुछ भी करके दस गंटे के अंदर लेस्टर को बचा के लाना है मतलब कि अगर दस गंटे जैसी बीच जाएंगे तो वो जो यह लेस्टर को डिरेक्ली मार देगा या फिर हमें दस गंटे से वहले वहाँ पर उसके ड्रक्स लेकर पोचना होगा तो भी ना कुछ भी करके हमें कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है वरना यार वो लेस्टर को जरू मार देगा तो भी ना जल्दी से मैं अपनी घाड़ी को यहाँ पर सबसे पहले पीछे लेता हूँ और सामने ना यहाँ पर वुडन वोल है जो कि इन लोगों ने बनाई थी जगा को ढखने के लिए तो भी ना जल्दी से जगा को मैं तोड़ के बाहर निकल लेता हूँ और उस प्लान में ना मतलब कि हमें तीन-चार चीज़े करनी है बट आर वो जो प्लान है ना उसके सकस्फुल जाने के बहुत ज़्यादा चांस हीज है तो दीख आर जो फ्रैंकली ने प्लान में लाया उस प्लान में करना के हमें लेकिन उस गाड़ी को टस्स से मस ना कर पाए कोई भी तो दीखो भाई जैसा कि ट्रैवर ने कहा था कि जैसी हम लोग उसका काम करेंगे यानि कि जैसी हम लोग उसकी ड्रग्स उसे ला कर दे देंगे उसके बाद वो माइकल और ट्रैवर दोनों को मार देगा लेकिन गाईज आर अगर हम लोग एक ऐसी बुलेट प्रूफ वीकल में बैट कर जाएं जिस वीकल में ना ही कोई आँग लग पाए चितनी मर्जियां गोली चला लो लेकिन वो गाड़ी फूटे ना और अंदर वाले बंदे को एक भी गोली ना लगे तो अभी ना हमें किसी ऐसी गाड़ी का जुगाड करना है और मुझे पूरी उम्मीदा इस टाइप की जो गाड़ी है ना वो बैनी जरूर बना सकता है तो अभी ना जल्दी से हम लोग इस वाले घर के अंदर चलते हैं फ्रैंकलीन कहा रहे हैं उसे एक जगा पता है जहां पर इस टाइप की गाड़ी मिल सकती है तो अभी फिलाल हम लोग ट्रैवर के घर पर आ चुके हैं यानि एकलिप्स टावर पर आ चुके हैं और यहां पर काफी जाता अच्छी कासी साफ सफाई भी है तो यहां पर भी बैटकर हम चारों लोग प्लैन बनाने वाले हैं कि आखिर हमें आगे क्या करना है और जो वो गाड़ी है वो कहां से मिलेगी तो वहां से जाकर हम लोग वो गाड़ी जो है न चुराकर ला सकते हैं और यार यह देखो यह है ट्रैवर का गेमिंग रूम और यहां पर अभी फिलल मैं इधर आयों चेक करने अपने बैंक का बैलेंस ऑनलाइन तो मुझे पता नियार मेरे बैंक में इस टाइम कितना पैसा एक बार ही चेक करता हूँ कितना पैसा मेरे पड़ा हुआ ओ भाई साब दो डोलर भाई देख रहे हुँ मतलब कि बिल्कुल पैसा बचा ही निया भाई बैंक में सच्ची में अभी चलो यार कोई दिक्कत की बाद नी पैसा वैसा तो बाद में भी आता रहेगा अभी ना कुछ भी करके में लेस्टर को आज की डेट में बचाना है तो यहां पर भी फड़ावर से न मैं ट्रैवर को अपने साथ लेकर जाने वाला हूँ क्योंकि लेकर टाइम है तो में कुछ भी करके जो आज की डेट में लेस्टर को बचाना है तो भी जल्दी से लिफ्ट में बैटके चलेता है नीचे तुछे लोगाई जर अभी फिलाल में नीचे लिफ्ट से ग्राउंड फ्लोर पर तो आगयो अभी मैं सिधा जाने वाला हूँ सब सबसे पहले एमुनेशन की शॉप पर क्योंकि आपको बताओगा मेरे पास तो मेरा देशी कटा है बट यार ट्रावर के पास ना भी कोई भी वैपन नहीं है तो सबसे पहले ने से एमुनेशन की शॉप से मेरे वो गंदे डाली पड़ेगी अभी आर देखो ना मैं इसको ए भी बंदा पावरफुल नहीं है तो अभी ना एक काम करेंगे मैं एक ऐसी पिस्टल खरीदूँगा जिसको ट्रैवर या तो गाड़ी में चुपा देगा या फिर हम लोग ना अपस अपनी पोकेट में चुपा देंगे कि जब वो लोग चेकिंग करें तो उनको पता ही ना चले कि हमारे पास कोई पिस्टल है तो भी ना जल्दे से यहां पर मैं एम्मिनेशन की शॉप पर जा रहा हूं एकदम जो छोटी वाली पिस्टल आती है वो बाय करेंगे और वो मैं ट्रैवर को देदूगा या फिर हम लोग ना गाड़ी में ऐसी जगा चुपा देंगे कि किसी को भी पता ना चले तो चलो गाईज अर अभी फिलाल में अपनी गाड़ी पखाते हो एते पोचनी वालों सीधा एम्मिनेशन की शॉप पर और वहां पर चल कर देखते है कि हमें कौन सा वैपन बाय करना चीए जो कि एकदम मतलब कि हाइड हो जा है हमारी पॉकेट के यहाँ पर जो एम्मिनेशन की शॉप है पीछे तो नहीं रहे नहीं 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 यह जो सामने वाली शॉप है यही एम्मिनेशन की शॉप है तो बिफटावर्ट से में अपनी गाड़ी को यहाँ पर पार करता हूँ और जल्दी से अंदर चल कर देखते है कि मुझे कौन सा आर्मर खरीदना चीए है कौन सा वैपन खरीदना चीए और जो भी है देखते हैं क्या क्या यहां पर मिलता है अभी फटवाट यहां पर सबसे पहले तो मुझे ट्राइवर के लिए गंस भाई करनी है कि यहां पर अभी जा चोटती वाली गंड 있나? एक तो ये भी है और एक ये भी है और यहां पर एक सक्न लेख जड़ाओ नीचे की तरफ में पिस् bizi चीए.. ..वह जँद लेखो यह जो बहुत जू जड़ा चोटी है तो यहां पर यह वाली गंड भाई कर लेते हैं इस gun को ना बस हमें एकदम चुपा देना है और यहां पर इस gun में थोड़ी बढ़ी बढ़ी है लगवाए थे हैं आर्मी टिंट करवाए थे हैं जो भी बहुत जदा बढ़ी है लगवा देते हैं बाकि तो सब कुछ जो है फुली अपग्रेड है तो यहां पर भी यह जो गने और को यह वाली जो पिस्तल ही देता हूँ तो चलो गाइस अरभी फिलाल में उस जगह पर जाने वाला हूँ जहां पर मुझे फ्रैंक ली ने जाने के लिए का था अब यहां पर जितने भी बड़े बड़े आफिस है ना इन ओफिस के नीचे ने एक बहुत ही जदा तगड बुलेट प्रूफ वीकल है तो फ्रैंकली ने मुझे बोला है उसकी गाड़िया में चुरानी है क्योंकि वह बहुत जदा तगड़ी है और बेसिकली वह जो गाड़ी है ना वो बनाई इसलिए कि उसके अंदर ना कोई अगर बंदा बैटा है तो वो किसी भी कीमत पे मारा ना जाए तो भी ना जल्दी से मैं वहाँ पर चलता हूँ और देखते हैं कैसी गाड़ी है कौन सी गाड़ी है फिलाल जो लोकेशन मुझे फ्रैंकली ने दी थी एक्जक्ट उसी जगा पर पहुँच चुको हूँ और यहाँ पर ना आप लोग सामने की तरफ में देख पा यहाँ पर तेरी ऐसे की तैसी गंजे निकल और भाई साब ट्रैवर गोली किसलें चला रहा है इसको मार इसके मूँपे और भाई साब अभी देखो यहाँ पर ना भी आर्मर ना पहना होता ना अपना भूत बना देते हैं लोग यहाँ पर सामने की तरफ में बहुत सारे ब बहुत सारे पुलिस ऑफिसर बचे हैं तो अभी ना इस साइड पर बहुत सारे पूलिस ऑफिसर बचे हुए जिन को माना जरूरि एक गया दूसरा गया तीसरा गया मेरा निशाना नहीं चूकने वाला भी चोत्ता भी गया यहाँ और और कोई है गाड़ी किसने फोट दी भ वरना दिकत जाएगी भाई बहुत जादा बंदे है इदर भी एक और गया मेरा चोट डेसी कट है ना वो मैं इसलिए चलाता हूँ कि एक गोली मारनी पड़ती है और बंदा सिधा डाउन हो जाता है कुछ इस टाइप से तो निकल तेरी ऐसी की दसी और यहाँ पर एक भी आगए तुम्हारी भैंस किड़ा किसी को भी नी छोड़ने वाला और गीभी अठाओ भई मिरको लग रहा ना हैलिकॉप्टर भी आगे है अब यार यह चोटी सी गाड़ी चुराने के लिए तुम हैलिकॉप्टर वगएरा सब बुला लो लेकिन यार देको मिनिस्टर की गाड़ी है इसलिए ना यहाँ पर भाई अभी बहुत ज़्यादा कलेश हो सकता सीटी में तो चलो गाई सार अभी ना मैं जल्दी से यहाँ पर बुलेट प्रूफ वाली गाड़ी आना इसको लेकर आ ज़ता हूँ तो चलो गाई इस गाड़ी को अपनी आगे बगाता है 3,2,1 और यहाँ पर मैंने अपनी गाड़ी को बाहर निकाल लिया है और यहार यह जो गाड़ी आना देखने में तो बहुत ज़ता भारी लग रही है और इस गाड़ी में आगे गोलियां भी लगी हूँ यह ओपाई बहुच अबर दस्त तो ट्रैफर भाई जल्दी से गाड़ी में बैट और यहां से भी अपनी गाड़ी लेकर निकल लेता हूँ गैसे रेक काम करका नहीं यहां पर मैं थोड़ी देर के लिए गाड़ी खड़ी कर देता हूँ और नहीं टेस्ट करते हैं कि यह लोगो मार पर जितना मर्जी अटेक कर लें यहां पर हमारी गाड़ी को कुछ होता है यहां फिर नहीं होता अभी तक तो फिलाल हमारी गाड़ी से सिर्फ दुआ निकल रहा है लेकिन यार गाड़ी को कुछ भी असर नहीं हो रहा और यहाँ पर आप लोग देख पर हो भाई गाड़ी में आगे गोलिया भी लगी है मतलब कि भी जितने भी बंदे आगे आने वाले ना सबकी गाड़ीया मैं ऐसी फोर्दूंग यह देखो यहाँ पर इन पुलिस वालों की गाड़ीयों पर गोलिया मारना शुरू करिया है और गाड़ी में आग लगी पुलिस वाले भी जलके मर गए बहुत जबरदस्त है इस वाली गाड़ी में जो पुलिस वाला बैटा था उसको भी मार दिया यह जो बुलिट प्रूफ फीकल है बहुत ज़्यादा खतरनाग है इतनी ज़्यादा गोलिया लग रिया बट गाड़ी को एक दम बिल्कुल पता ही नहीं चल रहे कि कुछ हो भी रहे लेकिन गाड़ी के शिशे टूटे नहीं थे लेकिन आगे वाला जो शिशे है न वो पूरा बुलेट प्रूफ था लेकिन यार बुलेट प्रूफ होने के बावजूद पुलिस वालों के इतनी ज़्यादा गोलिया चलाने के विज़ासे वो तूट गया तो बीना फटवर्ट से यहां पर इस वाली गाड़ी को मैं लेकर निकल लेता हूं बैनी के पास यहां पर न मैं इसको और जाता अपग्रेड करवाद हुआ और और जाता बुलेट प्रूफ करवाएंगा और यह देखो यहां पर न काईस अभी सारे शीशे तोड़ गए हैं मतलब कि अगर अब पुलिस वाले हमें मारेंगे तो शीशों से हमें गोलियां लग सकती है इसलिए सबसे पहले यहां पर जितनी भी विंडॉस है ना मुझे उनको पूरा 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 मतलब पूरा बॉलेट प्रूफ कराना पड़ेगा ताकि पुलिस वाले मेरे एक भी गोली ना मार पाए तो चलिए अभी फिलाल में अपनी गाड़ी पखा जा जा जाना है और जो अपना शोरूम है वो आजाएगा तो अभी ना जल्दी से यहाँ पर मैं अपनी गाड़ी को नीचे बेस्मेंट में लेकर चलेता हूँ और यहार दिखो आजने वाली जो पार्किंग है पूरी की पूरी खाली बड़ी है अब अभी फटापट से मन अपनी गाड़ी को यहाँ पर अंदर एंटर कर रहा हूँ लिट से चलते हैं नीचे तो जली जाल है रभी फिल्लाल यहां पर बैनी से बात होगी फिलाल बैनी ने मुझे बोला है कि ये एक से देड़ गंटे के इंदर मैं पूरी की पूरी गाड़ी रिपेर भी कर दूँगा तो इसलिए यार अभी न जदे से चल लेता है सिधा है ड्रक्स को लेने अभी अभी न जो मैंने प्लान बिना है वो यह है कि हम लोग न उसको फेक ड्रक्स ले जाकर देंगे मतलब कोई ऐसे चीज जो कि दिखने में as it is ड्रक्स जैसे ही हो ताकि न एक बार उस बेस के अंदर हमारी एंट्री हो जाए अगर देखो एक बार उस बेस के अंदर एंट्री होगी न तो उसके बात पूरा का पूरा खेल हमारे आत में है हम लोग क्या करने वाले आपको पता होगा जो मेरी गाड़ी है जो कि मैंने बैनी को मोडिफाइ होने के लिए अभी दे रखी है उसको पूरा का पूरा बुलेट प्रूफ करवा देंगे सिर्फ उसके न विंडोस रहे थी वो भी अभी बैनी पूरी बुलेट प्रूफ कर देगा यानि कि अगर हम लोग गाड़ी के अंदर बैठे रहेंगे तो वो लोग भार से चाहिए जितनी मर्जी गोलिया चला ले हमें कुछ नहीं होने वाला पिर उस गाड़ी से न हम लोग क्या करेंगे जितने भी माँ पर सौलजर्स हैं जितने भी स्वैट सौलजर्स हैं सभी लोग को मार देंगे और स्धूर को उस गाड़ी में बठा कर वहाँ से निकल लेंगे तू की गाइस अभी फिलाल में अपनी गाड़ी बगाते हो ते पोचने वाला हो सुधर ट्रैवर के घर याने एकलिप्स टावर पर और मैंने भी फ्रैंक लिंग को भी फोन करके बोल लिए कि अंडर्वाटर माफिय के साथ जल्दी से नीचे आ जा क्योंकि अभी ना मिशन प गाड़ी का इन्होंने ना स्पीड दिया वैसे अर पता कुछ भी नहीं हो एक डेंट आया मानोगे बिलकुल भी कुछ नहीं और इतनी बुरी वाली टककर लगी थी और लेट से जा रहे हैं रॉल्स रोइस तो अभी ना जल्दी से मैं अपनी गाड़ी को यहीं पर पाक कर अभी ना कुछ भी करके मेरे को जल्दी से कुछ ऐसे वैपन्स की जरूत है कुछ ऐसे बॉंब्स की जरूत है जो कि हम वहां पर गेट पर लगाने वाले है ताकि उनका गेट पूट के हाथ में आ जाए तो कि आप लोग यहां पर देख पर हो भी चारो लोग गाड़ी में और जल्दी से भी हमें निकलने हैं सीथा ड्रक्स का जुगाड करने के लिए अब देख यहां पर अंडर वाटर माफिया को एक जगा पता है जहां पर न हमें कुछ ऐसे बॉक्स मिल जाएंगे जिनके अंदर ड्रक्स पैक होता है बट यहां उसके अंदर ड्रक्स है नहीं तो गयाने का चलो कोई दिक्कत की बात नहीं जितना होपाता है उतना लेलो बाग यहार वह जिस ड्रक्स की बात कर रहे है वह उतिवार बहुत ज्यादा अलग है और वह इस टायम नहीं सीधा हम लोग मुसीबत में फश जाएंगे तो भी जो भी बॉक्स होते है जिसके अं वाले हैं या फिर नहीं तो फिलाल दीको यही जगह है जो कि में अंडरोटर माफिया ने बताई थी और यहां पर मैं अपनी गाड़ी लेकर पोच चुका हूं तो यही वो घर है जिसकी बात कर था अंडरोटर माफिया तो भी जल्दी से घर के अंदर चल कर देखता हूं और मैं अकेले जाओं कि इन सब को लेचलो कोई दिक्कत के वाद इस सारे भी आजेंगे कोई दिक्कत नहीं है तो यहां पर इसी घर की बात करी थी अंडरोटर माफिया ने तो भी जल्दी से मैं घर के अंदर चल कर देखता हूं और यह देखो बाई यहां पर नहीं हद्द से करने में कोई भी दिक्कत ना है तो यह जो बंदे से में बात करनी पड़ेगी वैसे नौर्मली भी चुरा के ले जा सकते हैं तो गाइस रवी नहीं इस बंदे से यहां पर बॉक्स लेने की बात जैसी करी नहीं वैसी पता निकीश की चोड़ में आ गया है मार इसको बैस को यहां पर हम लोग इसको पैसे दे रहे हैं बॉक्स फ्री में थोड़ी ले जारे जो इतना चोड़ा हो रहा है मारो भाई अभी इसको मैं बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला हूँ डंड़ा वंड़ा निकाल के मारो पेटा पहली बता रहा हूँ अभी यहां पर देख लो इसे दे रहे हैं अब यहां पर आकर इसने यह काम शुरू कर दिया तेरी ऐसी की तैसी वापीस जेल में चाहना चाहता है तो हमें बता दे वैसी मेरे जेल में इतने चक्कर लगते रहते हैं और भाई अभी तो हमने इसके धड़ाई-दड़ भर दी है रुख जाओ इसका का भागने का निते हों फिलाल यहां पर अंड्र्वार्टर माफिया ने लोड ट्रेह लिया है मेरे साइब साने बॉक्स लित रहें हैं अभी न पूर रहागे को दिखे्गें जुछरी आपर गैकर बु्सक्राइब है एक यह गांति आप दिख तभी जा आप मैंने गल्दी से गाड़ी में रेज देती थी और इसने गाड़ी का गेट जस खोला ही था तो भी ना फटावर्ट से वापिस से निकल लेते हैं सीधा बैनी के पास और आपको तो पता ही होगा कि यार बैनी ने अभी तक अमारी गाड़ी जए वो कंफर्म रिपेर कर दियोग और इसने गाड़ी का पूरा का पूरा कलर ही चेंज कर दिया है तो चले जल्दी से यहां से अपनी गाड़ी बाहर निकालता हूं लग रहा है थोड़ा बहुत काम जो है बाकी रहे गया जो कि अभी बैनी कंपलीट कर रहा है तो जैसे यह काम कंपलीट करेगा उसके बाद गाड़ी बाद गोली मार के लिए टेस्ट लेने वाले है तो कि जैसे कि यहां पर देख पर रहे है बाकी तो आप लोग यह जो गाड़ी के लुक है ना वाई कितनी जादा बढ़िया हो गया चारो तरफ से गाड़ी को पूरा पूरा बुलेट प्रूफ कर दिया है मतलब कि जो आप देख पर है ना बलाक बलाक तो इस सारी की सारी आर्मर प्लेट लगे और जितनी भी विंडोस थी उस पर भी बैनी ने आपर आर्मर प्लेट लगा दिये मतलब कि अब यह अपनी जो गाड़ी है वो बहुत जादा खतरनाक हो चुकी है तो देखो गाड़ी ना इतनी गोलिया मार दिया है तायर को एक उर्पे का भी फरक नहीं बड़ा है और अगर वहीं मैं दूसरी गाड़ी से अंदर होगी दूसरी चीज टेस्ट करते है कि जब हम लोग गाड़ी के अंदर होंगे तो क्या विंडो से हमारे गोलियां लगने वाली है तो यहाँ पर पहले बात तो ना विंडो में आर्मर प्लेट लगी हुए है तो सीधी से बात है गोली अंदर जाए नहीं सकती बट फिर भी गोलिया मारते हैं यहाँ पर देखो शीशा ना एक शीशा भी लगा हुए बार शीशा पूरा का पूरा टूट गया लेकिन शीशे के उस पार है आर बट यार फिर भी इस गाड़ी को कुछ नहीं हो मतलब कि आर्मर प्लेट बहुत जादा मजबूत होती है उट गया पर वे उसने लगाए है थोड़े वह इतने जादा ना मजबूत नहीं है तो चले बहुत जदा बढ़ी है अपनी गाड़ी एक दम परफेक्ट है बट अकर बजूका होती ही ना तो एक बारी ओर टेस्ट जाते कि गाड़ी में आग लग रही है या फिर नहीं लग रही तो नहीं अभी जल्दी से वाली जो गाड़ी में बैनी को देता हूं ताकि वो जल्दी से हैडलाइट को दुबार से ठीक करके लिए है फिर हम लोग नोग ना से इन निकल लेते हैं तो कि जैसे कि आप लोग यहां पर देख पा रहे हो अभी पीछे वाली फंसे सारे के सारे ड्रकस के बॉकसे बॉक्से वह इस वाली और लोड गया हैं ओर सीधा जाने वाल एह सीक्रेट बेस के लिए। जहां पर बिकमाफय का बेटा हमाराब कर रहा ह लेकिन गाड़ी की जो की सबसे जादा खतरनाक है तो यह दिको भाई इस गाड़ी के आगे ना टोटल चार यहाँ पर गंस लगी भी है मतलब कि यार यह तिनी जादा पावर्फुल है ना मतलब किसी भी बंदे के अगर आप गोरियां मार दोगे तो भाई अगर मार लोग गाड़ी जा रही है ना तो गाड़ी के अंदर चार बंदे बैटे हैं मारने में मुश्किल से दो से तीन सेकिंड बीन लगेंगे चारों बंदों को तो भी ना फटवर्वर्ट जल्दी से निकल लेता है सीथा उसको बचाने के लिए और यार देखो अभी ना बीच रास्ते में आमें गाड़ी चेंज करनी पड़ेगी क्योंकि आपको पता होगा कि अंदर सिर्फर सिर्फ ट्रैवर और माइकल जा सकते हैं ताकि हम लोग वहां से किसी भी कीमत पर भाग ना पाए या फिर ना ही कोई भार से हमें बचाने वाला आप है तो अभी ना हम लोग क्या करेंगे फ्रैंक्लीन और अंडर वर्टर माफिया को टैनल के अंदर लेकर चलेंगे लेकिन आर इनको ना बाहर ही रुकने के लिए बोल देंगे और जहां से मतलब कि स्वैट सोल्डर्स खड़े होते ना उसके आगे वाले रास्ते पर हम दोने जाएंगे इतनी ज़ादा भारी गाडी थी और पूरी की पूरी नाच गई और अपनी गाडी को एक रुपे का भी फरक नीपड़ा बाइसा पूरी बुलेट परूफ है बहुत जयादा ख़तरनाब तो गाइसर वैसे ने इस गाड़ी को चलाने के बहुत ज़दा फायद है अगर आपको रोड पर बिल्कुल भी ट्राफिक दिख रहा है तो इस टाइप से गोलियां चला दो सारी की सारी गाड़ियां जो ना अपने आपी साइड होकर रास्ता दे दिती है डर के हमारे तो यह देखो भाई सारी गाड़ियां अपने साइड हो जा रही है और मैं अपनी गाड़ीयां बहुत द कर दो बहुत ऑले को अपने ।फूटने वाली है और इतना टाइम के लगारी है फूटने में भाई मेंएको अभी जल्दी देख न हाए पूट आपर नेस पेकाथ गोलियां बजाता हो ताकि गाड़ी जल्दी से फूटे और यह देखो भाई अब ओने वाला तकड़ा धमा का बस यह थोड़ी बहुत गोलियां और चलानी है और यहाँ पर इतनी ज़्यादा गाड़ी आ चुकिया है ना कि अपनी गाड़ी का टेस्ट एक अब यह दो जा रहें और पूरे में आग लग चुकिया है लेकिन यार मेरी गाड़ी को कोई भी फरक नहीं पढ़ रहा है यह देखो मतलब कि वस यह गेट पुल जाता है कभी कवार बट एक रुपे का भी फरक नहीं पढ़ रहा है गाड़ी मैंने अपनी गाड़ी को इस साथ के साथ फायर प्रूफ ही है मतलब कुछ भी कर लो इस गाड़ी में आग नहीं ही लगने वाली तो चलो गाईस अरभी ना बिल्कुल भी टाइम बेस नहीं करना भाई अभी जल्दी से मैं अपनी गाड़ी को भगाता हो था निकल लेता हूं सीथा माउंट शिल्यार के बाग ही तो आप लोग यहां पर देख पार हो गाड़ी आपने देखी लिए कितनी जादा मजबूत है मेरे को न बस यहीं टेस्स करना था कि अगर कोई बजूका मारेगा तो क्या मेरी गाड़ी को कुछ होगा या फिर नहीं होगा तो बजूका छोड़ो यहां पर तो यह बड़े-बड़े धमाके हो गए तम मेरी गाड़ी को कुछ भी नहीं होगा बस यह थोड़ी बहुतना मिटी-विटी लगी है लेकिन गाड़ी का नहीं एक पुर्जा तक नहीं टूटा वाई बस स्क्रैच आया है और कुछ भी नहीं तो की गाइस जैसे कि आप लोग यहां तो अभी नहीं किसी को मारने की जरुत नहीं है फटा फट से इन दो लोगो मैं जवाली गाड़ी में जाने के लिए बोल देता हूँ और हम लोग निकलने वाले इस वाली गाड़ी में और यह लोग कमारा पीछा करते करते आएंगे टनल थक तो की गाईस यार जैसे कि आप लोग यहां पर देख पा रहे हैं अभी नहीं वैंने फ्रैंकलीन और अंडर वाटर माफिया को बोल देखिए कि तुम लोग उस वाली गाड़ी में मेरे पीछे पीछे आना और यहां पर भाई सब देखो फ्रैंकलीन को कितनी जल्दी हो रही है उस बिचारे को गाड़ी से गिरा दिया तो नहीं हम लोग जल्दी से अपनी वाली गाड़ी में बैठते हैं और यह लोग ना भी हमारे पीछे आने वाले तो देखो वाई ट्रैवर भी बैठ गया और यहां पर सारा का सारा ड्रक्स भी हमारी गाड़ी में है तो अभी फटावर से तुम दोनों हमारे इन रास्ते हैं और यहां पर इन दोनों को देख लो पीछे आ रहे हैं तो जल्दी से में अपनी गाड़ी को लेकर चल लेता हूं सीथा आगे तरफ में और देख लो मैं कह रहे था ना बहुत जदा कन्फ्यूजिंग वाले रास्ते हैं तो अभी मैं चले जाता नीचे जो में को पूरा यूटन लेना पड़ेगा भी आगे से मोड़ कर ले आता हूं और यहां पर भी बहुत सारी मस्त मस्त गाड़ियां खड़ी भी हैं मतलब कि यहां पर न सारे के सारे ओफ रोड वीकली हैं जो कि सिपो सिप इन वाले माउंटेंस पर चलते हैं तो देखो मु इतना जदा अजीब रास्ता है मुझे समझ ही नहीं आ रहा है तो ओकी गाइस जैसे कि आप लोग यहां पर देख पा रहे हो फ्रैंकली जो है थोड़ा सा ड्राइविंग में स्लो है इसलिए थोड़ा सा पीछे रह गया था लेकिन अभी वो फटावट से गाड़ी भगा कर लेकर आ चुका है और यहां पर जैसे हम लोग टरनल के अंदर एंटर होंगे यानि कि जैसी वो दूसरा वाला गेट खोलेंगे जिस्टे हम लोग सीक्रेट बेस के अंदर जाते हैं वैसी वाली जो टरनल है वो बंद हो जाती है तो अभी नहीं इन दोनों को भी अंदर आने मैं पाक करेंगे थोड़ी देर के लिए और अभी हम दोनों अंदर जाने वाले है ट्रैवर और मैं तो चलो गाइस अभी मैं फटरवर्ट से अपनी गाड़ी को यहां पर अंदर एंटर करवाता हूँ और यार अपनी न मेरे को पहले चेकिंग भी खरवानी पड़ीगी कि ड् अंदर गाड़ी के टोर्च मार के पूरी चेकिंग कर लिया है और यहां पर इनको पता चल चुग है कि ड्रग्स जो है गाड़ी में है तो यहां पर इस वाले बंदे ने हमें आगे जाने की परमिशन दे दिया है तो भी फटरवर्ट से मैं अपनी गाड़ी लेकर निकल ले मुझे कोशिश यह करने है कि बिग माफिया के बेटे के एक बी गोली ना लगे क्योंकि अगर बाहे चांस वो मर जाता है न तो फिर वो लोग लेस्टर को भी नहीं चोड़ेंगे लेस्टर को भी जिंदा मार देंगे और फिर अपना सारा का सारा प्लान जो है फेल हो जाए लेकर आया हूं और जल्दी से मैं इनको भी ड्रक्स ला कर देंगा लेकिन गाइसर अभी ऐसा कुछ नहीं होने वाला तो गाइसर अब होने वाली है असली तपाई तो 321 लेस्गोर यहाँ पर आ चुकिया बिग माफिय के बेटे की मौन्थ तो चलो गाईस यार जैसे कि पर देख पार है अभी ने ट्रैवर को बोल दे कि सीधा जाकर उसके मत्थे पर एम कर दे और यहां पर ना भी मेरे को देखना है आसपास कोई और सोल्जर तो नहीं आ रहा अभी ना फटा फटना इससे लेस्टर को बुलाने के लिए बोलते हैं तूकि गाईसर अभी ने फ गाडी को यहां पर मोड लेता हूं और लेस्टर को बिठा कर हम लोग यहां से निकल लेंगे और वो दिको लेस्टर आ गया लेगिन उसके पीछे यहां पर एक सोल्जर भी साथ में बेटा चला कि हमसे करने की कोई भी जरुद ने इसकी निकल यहां से तेरा कोई काम नहीं ह लेस्टर जल्दी से गाडी में बैट और हम लोग यहां से निकल लेते हैं तो उकी जैसे कि आप सामने की तरफ में देख भारे हो बहुत सारे सोल्जर भागते हो आरे हैं अभी हमें यहां से निकलना पड़ेगा वरना यह लोग आके मारने लग जाएंगे सीधा तो चलो ग कि लोग अभी तो दिकात की बात है कि यहां पर मैंने अभी ना बिग माफ्या को जिन्दा छोड़ दीया तो दीख तो अभी ना अपने लिए सबशे जादा में था लेस्टर तो वह भी जिन्दा हो या फिर मरे मि कोई मतलब नहीं अभी फटाफ़ों मेना यहां पर यहां वहाई बहुत सारे बंदे हैं और अगर अगर अपनी गाड़ी में यह ना लगी हो ते इतने सारे हैं पूरी की पूरी टेनल में आपर इनोंने बंदे भर दी हैं किसी को भी नी छुडने वाला तुमारी ऐसी की तैसी निकलो यहां से एक बंदा भी इनका जिंदा नी बचने वाला अभी मैं सीधा अपनी गाड़ी जो बगाते हो आगे जानो ला तुम भी निकलो भाई साब उसकी बोड़ी देखो मैंने कहां पर उठाके फैक्टे अपनी गाड़ी से और राइट में दो दो आ रहे हैं निकलो तुम इसलिए तो ली थी मैने वाली बुलेट रूप दिखाने के लिए थोड़ी ली थी तुम सब को मारने के लिए थी तो गाईसर अभी न मुझे जल्दी से अपनी गाड़ी को यहां से बाहर निकालना पड़ेगा क्योंकि आप पीछे से भी बहुत सारे स्वैट सोल्जर्स आ रहे होंगे मतलब कर इस टनल के अंदर यार बह पर यह देखो मैंने गाड़ी आइनकी फोर्ना शुरू कर दिया है किसी को नहीं चोड़ूगा तुमारी ऐसी की तैसी अभी ना गाईस गाड़ी में आग लगने वाली है बहुत ही खतरनाक चरीके से और यह देखो भाई यह कैसे मार रहा है पर तुम मर गया है फिर भी चै करने मालों भाई आगे इन्होंने रस्ता पूरा पूरा ब्लॉक कर रहा है कोई दिक्कत नहीं निकलती रही है ऐसी किसी खोड़ूगा वाई यह वाला टैंक तो मैंने खोड़ा और यहां पर दोनों घाडियों में आप लगकी बहुत बुरी तरह अभी जो मेरी गोली है ना अभी तक तो मचाक हो रहा था लेकिन सामने की तरफ में अभी बहुत सारे सोल्दर्स आ गये हैं मतलब कि यह ना एक्जिट का गेट है और इन्होंने यह पूरा पूरा रास्ता ब्लॉक कर रहा है तुमारी हैस के डंग एक गाड़ी में तुमारी नहीं छोड़ूना इतनी स गाड़ी नहीं पूरी पूरी बुलेट प्रूफ है कुछ भी नहीं होने वाला हमारी गाड़ी को ना यह अंदर हमारे किसी बंदे को चलती रही आसी की निकल पीछे से भी बहुत सारे बंदे आरे भाई अभी कोई ना फाल्टू चोड़े मत हो तो और मैं पीछे गलट जा चाहिए नहीं हो जाएगा तो अभी ना फ्रैंकलिन और मेरा यही प्लान था और इसी लिए फ्रैंकलीन को मैं यहां पर लेकर रहा हूं तो वी ने बाढ़ बाहर वाले गेट पर यह सारे के सारे बॉंब्ब यह प्लांट कर दी है क्योंकि मैंने आपको बताया था यह वाला तो पीछे से भी बहुत सारे बंदे आ रहे हैं, उनको यहाँ पर अपना ट्रैवर देख लेकर देख लो भाई, ट्रैवर ने यहाँ पर अपना कट्टा निकाल दिया है, वो जल्दी से भी मैं फ्रैंक्लीन को फोन करके बोल देता हूं कि यह वाला गेट खोल दे, तू की कही बढ़िया एनको नहीं को नहीं बाएबगे हैं, जल्दी से भी गाड़ी मैं यहां से निकल ले ता हुए, इसलिए नवर पास जो गरणे वेट उसको अंदर फैक देता हूं और इस वाले एरिया मे आग लगा देंगे, और अब आप देखते जाए, यह पूरा पूरा बेस जल्दी से निकलो वरना पता चले आग चलती हुए यहां पर आजाए और पीछे वाली गाड़ी में यहां पर फ्रैंक्लीन और अंडर्वर्टर माफिया बैठे हैं तो उकी गाइस यार जैसे कि आप लोग यहां पर देख पारे हैं तो टनल के अंदर कितनी जादा खतरना का लग चुकी है तो भाई भी ना फटावर्ट हम लोग यहां से निकल लेता है यह वाली टनल का भी गेट तोड़ना पड़ेगा और मेरे साब से भी बहुत जोड़ा धमाका होने वाला है तो की जैसे कि आप लोग यहां पर देख पार हैं देखते ही देखते ही टनल के अंद कर दिया है इनको कैसे पता चल गया कि यहां पर मैं बैटा हूँ वैसे आरजे को पुलिस भी जो है ना मैंने आपको बताया था इसके अंडर में है तो भी फटाफट से ना यहां से हम लोग जल्दी से निकल ले वाला हूँ अच्छी बात तो ही है यह वाला जो टनल का थाना वो बहुत ज़दा पाउरफुल था इसलिए गेट बहुत ज़दा असानी से खुल गया और अभी अपनी गाड़ी कहां पर आकर गिर गया मुझे समझ नहीं आ रहा ओ भाई साब गयो देखो अभी जल्दी से यहां से मैं निकल लेता हूँ सामने की तरफ में भी ज़दा दिक्कत हो सकती है हम लोग तो अपना बच जाएंगे क्योंकि जब तक हम लोग इस गाड़ी में हमें कोई भी पुलिस वाला कुछ भी नहीं कह सकता क्योंकि हमारी गाड़ी में गंस भी लगी है और दूसरी चीज गाड़ी अपनी बुलेट प्रूफ है और यहां लाया जा रहा था उसको मैंने छोड़ दिया वरनाव एपनी गाड़ी उसके ओपर चड़ जाती तो भी ना बस मेरेको यहाला रेलवे ट्रैक पकड़ना है एक वारी ओ भाई साब क्या गाड़ी है इतने मस तरीके से जंप मार के ओपर आई बहुत सही अभी फटवर्ट मेर है इस गाड़ी में आग नहीं लगने वाली क्योंकि जो गाड़ी इतने ज्यादा तकड़े धमाकों से बचके निकल आई वह अब नहीं फूट सकती तो भी फटवर्ट से इस गाड़ी को भगाते बगाते मैं यहां से निकल लेता हूं सीधा और आगे की तरफ में यह कैसा म लेकिन छोड़ो यार अभी हम लोग मारे जाएंगे बेमतलम में और आगे की तरफ में बहुत ज़्यादा तकड़े तरीके से रोड ब्लोग कर रहा है खुद ही लोग रोंग वे आ रहे हैं तुम्हारी ऐसी की तरसी निकलो है किसी को नहीं छोड़ो आप पूरा का पूरा ह फटवर्ट से लेस्टर ने एक जगा पता है जहां पर अगर हम जाएंगे तो पुलिस वाले न शायस से वहां पर नहीं आ सकते और अगर वहां पर भी पुलिस वाले आ जाते है तो फिर समझ जाना भाई Los Santos में कोई जगह ही नहीं बची है तो भी फटवट से उस जगह पर मैं चलता हूँ यहाँ पर किसी फैक्टरी की बात कर रहा है तो यह देखो भाई यहाँ पर तो पुलिस ओलों का डिपार्टमेंट है तो इधर तो हमें जाना नहीं है इतनी सारी पुलिस ओलों की गाड़ियां खड़ी हूँ अंदर तो यह देखो यहाँ आगया फैक्टरी वाला एरिया तो मुझे नहीं फटवट यहाँ पर अंदर की तरफ में एंटर होना है और यहाँ पर आगे कोई रेलवे ट्रैक है उस तरफ में मेरे को जाकर छूप जाना है वहाँ पर शैसे पुलिस ओले नहीं आपाएंगे तो देखो भाई इस जगा की लेस्टर बात कर रहा था तो कि गाईस यार जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो अभी पता नहीं कैसी जगा है कौन सा वेराओस है जो भी है लेकिन इस जगा पर हम लोग आकर चुप गए है और पुलिस वाले नहीं अभी भी शहर में चक्कर लगा रहे हमको ढूणने के लिए लेकिन आर अभी पता नहीं हम लोग यहाँ पर कितनी देर सक सेफ हैं तो भीना फटावर्ट थोड़ी देर के लिए यहीं पर रुकेंगो जैसे मामला थोड़ा सा शान्त हो जाएगा फिर हम लोग यहाँ से निकल लेंगे और यह पता नि कौन से जगाए अंधर की तरफ में यार पता नि क्या क्या पड़ोँगा तो चलो गाईज आर आज की इस वाली वीडियो में इतना, अगर आपको ये वाली वीडियो ची लगी हुँ तो फटेवट से इस वीडियो को जाकर लाइक करते कि जप की नहांगे रचसे कि अर्णागे पासदेश की, कारी प्रणाराज प्रणा तेरी को फजय का बने कि तेमा एंचचांगे वगे औरशा की रदुने साथरी अपिल्ग करता दंच कि दो घज तब ग्रीड भावे व मेरे बावे ठयश करता रड़ के नहीं से और रहवे प